rationalisation पर बेस्ड नंबर सिस्टम चैप्टर से इस तरह के क्वेश्चन हाफ ईयरली एग्जाम और एनुअल एग्जामिनेशन में आपको जरूर देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं। फाइंड ए एंड बी। यहाँ पे हमें ए और बी की वैल्यू निकालनी है और यहाँ पर लेफ्ट साइड में ये दे रखा है और राइट साइड में हमें ए प्लस बी दे रखा है। देखिए सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि अगर हमें अपॉन में यानी डिनोमिनेटर में कोई रूट में दे रखा है तो उसे रेशनलाइज करना ही पड़ता है। ठीक है, अब अगर यहाँ प्लस में है तब क्या होगा, माइनस में है तब क्या होगा, चलिए इस बात को समझते हैं। देखिए जो पहले लेफ्ट साइड में लिखा हुआ उसको तो हम पहले ऐसे ही लिख लेंगे, यानी one minus one minus root three, ये माइनस है, ये माइनस है, one minus root three upon one plus root three, जो लेफ्ट साइड में लिखा था हमने ऐसे लिख दिया। अब देखिए हमें मल्टीप्लाई करना होता ऊपर नीचे, किसको, यहाँ देखिए इन दोनों टर्म के बीच में प्लस का लग रहा है, तब हमें यहाँ माइनस का साइन चेंज करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना होगा। अगर यहाँ माइनस का होता तो प्लस का साइन चेंज करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना होता। कैसे देखिए मैं समझाता हूँ। जैसे प्लस का है ना, तो ऊपर हमें मल्टीप्लाई करने का वन करना पड़ेगा, वन माइनस रूट थ्री, ऊपर जो मल्टीप्लाई किया सेम नीचे भी हम वही मल्टीप्लाई में लिखेंगे, यानी वन माइनस रूट थ्री, और लगा देंगे यहाँ पर ब्रैकेट। ठीक है, जो इक्वल में लिखा है उसको भी हम साथ में लिख देंगे, यानी इक्वल में ए प्लस बी। अब देखिए यहाँ पर ये वन माइनस रूट थ्री और यहाँ पर भी वन माइनस रूट थ्री, ये ऊपर वाले यानी कि न्यूमरेटर दोनों बिल्कुल सेम है, दोनों ब्रैकेट सेम है, तब हम क्या कर देंगे, तब यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर लग जाएगा। दो ब्रैकेट सेम है, तब हम क्या करेंगे, ब्रैकेट के अंदर बंद करके इनका होल स्क्वायर लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि ये बिल्कुल सेम है। यहाँ नीचे देखा तो यहाँ वन प्लस रूट थ्री और यहाँ वन माइनस रूट थ्री, देखो यहाँ पर प्लस है यहाँ माइनस, यानी ए प्लस बी और ए माइनस बी की identity हम यहाँ लगा सकते हैं। क्या होती है मैं मैं अभी आपको लिख के बताऊंगा। वन का स्क्वायर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर, वन का स्क्वायर माइनस रूट थ्री का स्क्वायर। देखिए देखो मैं यहाँ पे आपको यहाँ सॉल्व करके बताता हूँ। देखिए अगर दो ब्रैकेट हमारे एक प्लस में है और एक माइनस में, यानी ए प्लस बी और ए माइनस बी है, तब हम उसकी जगह लिख देते हैं a square minus b square. ठीक है, यहाँ पर भी ऐसा ही है, एक प्लस में एक माइनस में, यहाँ भी देखो एक प्लस में और एक माइनस में, यहाँ भी अगर आप ब्रैकेट लगाना चाहो तो लगा सकते हो। तो एक प्लस में ए माइनस में, तो हम उसको लिखते हैं a square minus b square. तो यहाँ पे ए क्या है वन, तो वन का स्क्वायर माइनस रूट थ्री, ये बी है तो इसका स्क्वायर। ठीक है, ऊपर देखो ये दोनों ब्रैकेट सेम थे तो इसलिए हमने होल स्क्वायर लगा दिया। अब जरा होल स्क्वायर की भी identity मैं यहाँ पे आपको लिख के बता देता हूँ। ए माइनस बी का होल स्क्वायर, अगर कोई टर्म दो टर्म है ब्रैकेट में और माइनस लग रहा है तो पहले टर्म का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर यानी सेकंड टर्म का square minus two a b, minus two और पहला टर्म इंटू दूसरा टर्म, ये हमारी दो identity यहाँ पर यूज होंगी। ठीक है, चलो अब यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर जो मैंने यहाँ पे ये identity लिखी है इसको यहाँ अप्लाई कर देता हूँ और इक्वल टू में जो चल रहा है उसको हम ऐसे ही लिख देंगे। ठीक है, तो ए स्क्वायर यानी वन का square one plus b square, तो प्लस रूट थ्री का जब स्क्वायर करेंगे तो किसी भी रूट का स्क्वायर करते हैं तो रूट हट जाता है। A square plus b square minus two a b, तो minus two into one into root three क्या आ जाएगा, सिर्फ टू रूट थ्री माइनस में, ठीक है। कई बार बच्चे गलती क्या करते हैं, सिर्फ ए ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर लिख देते हैं, टू ए बी वाले टर्म को गड़बड़ कर देते हैं, ठीक है। तो नीचे a square minus b square की identity जो हमारी ये a plus b a minus b, नीचे a square minus b square हमने यहाँ से identity लगाई दी है, तो वन का स्क्वायर तो वन ही रहेगा और माइनस रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा सिर्फ थ्री, ठीक है। किसी भी रूट का स्क्वायर करते हैं तो रूट हट जाता है, वो नंबर रह जाता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर वन प्लस थ्री कितना हो गया, four, four minus two root three, और नीचे क्या हो गया, नीचे हो गया माइनस का टू, वन माइनस थ्री, छोटे में से बड़ा घटाएंगे तो साइन वही आएगा जो बड़े से पहले, माइनस का है तो माइनस का आ गया, equal to a plus b. अब देखिए यहाँ पर यहाँ पर देखो फोर है यहाँ टू, ऊपर से हम कुछ कॉमन ले सकते हैं, बिल्कुल ले लेंगे टू और नीचे वाले टू से कैंसिल आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम टू कॉमन ले लेते हैं, चलो टू ले लिया कॉमन, क्या आएगा, फोर क्या था, टू इंटू टू था, तो फोर में से टू कॉमन लिया तो यहाँ बचा टू, माइनस ये टू बाहर ले लिया तो यहाँ बचा वन, वन लिखने की जरूरत नहीं तो वन रूट थ्री लिखें या सिर्फ रूट थ्री लिख देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अपॉन में टू, वो भी माइनस का। अब देखो ये टू और ये टू कैंसिल आउट हो गया, क्या बचा, इक्वल में जो लिखा है ए प्लस बी उसको हम पहले ऐसे ही लिख देंगे। यहाँ बचता है देखो टू माइनस रूट थ्री और नीचे माइनस का है, इस माइनस से ऊपर के साइन चेंज हो जाएंगे और नीचे वाला माइनस हम हटा देते हैं, ठीक है। देखो ये हो जाएगा हमारा माइनस का टू और ये माइनस रूट थ्री हो जाएगा प्लस का प्लस का रूट थ्री, ठीक है। नीचे आता हमारा ये माइनस वन था ना, इस माइनस को हटाने के लिए हमें ऊपर के साइन चेंज कर दिए तो क्या बच गया माइनस टू और ये प्लस का रूट थ्री। ये बात आपको समझ में आ गई, equal to a plus b. देखिए अब इक्वल में आ गया हमारा ए प्लस बी, यहाँ पर भी ये दो टर्म है प्लस में, तो हम यहाँ अब क्या करें, कंपेयरिंग बोथ साइड। चलो मैं यहाँ स्पेस यहाँ लिख देता हूँ कंपेयरिंग बोथ साइड, लिख देंगे हम कंपेयरिंग बोथ साइड, यानी दोनों तरफ अगर हम कंपेयर करते हैं तब क्या होगा, ए की वैल्यू हो जाएगी माइनस टू और बी की वैल्यू हो जाएगी प्लस रूट थ्री, ठीक है। पहला वाला पहला, यानी ए हमारा पहला तो ये पहली वाली टर्म, बी हमारा दूसरा तो दूसरी वाली टर्म, ठीक है। तो कंपेयरिंग बोथ साइड ए की वैल्यू क्या आ जाती है, ए की वैल्यू हो जाती है माइनस का टू और बी की वैल्यू कितनी आ जाती है रूट थ्री। क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा और इस तरह के क्वेश्चन की आप जरूर प्रैक्टिस कर लेना एक दो, क्योंकि आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.